तो हे गारिस वेलकुम बैक ने वीडियो तो फाइनली जो Redmi की Note 9 सीरीज है चाहिना में वो आज लौच हो चुकी है तो इस सीरीज में आपको दो स्मार्टफोन मिलते हैं एक Redmi का Note 9 Pro, एक Redmi का Note 9 5G एड एक Redmi का Note 9 4G वाला वेरियंट तो आपको तीन स्मार्टफोन मिलते हैं Redmi की Note 9 सीरीज के अंदर तो ये जो स्मार्टफोन है वो आपको इंडिया में भी मिलने वाले हैं और इंडिया में जिनका नाम होगा वो आपको Redmi की Note 10 सीरीज के अंदर भी मिल सकता है तो आपको Redmi का Note 9T या Redmi का Note 9T Pro के नाम से देखने के लिए मिल सकते हैं तो देखते हैं कि इसका जो नाम होगा वो एक्चल में क्या होगा बट इतना जरूर कनफरम है कि यह इंडिया में आपको जल्दी देखने के लिए मिलने वाले हैं तो गया सबसे पहले बात के लिए तीनों स्मार्टफोन की प्राइस की तो Redmi का Note 9 Pro 5G वाला वेरियंट है उसकी जो स्टार्टिंग प्राइस स्टार्ट होती है वो 17,950 रुपीज से स्टार्ट होती है अगर मैं Chinese V1 को इंडियन रुपीज में कनवर्ट करूँ और इसमें आपको 60V RAM 128GB वाला बेस वेरियंट देखने के लिए मिलता है और 8GB RAM 128GB वाला आपको सेकंड वेरियंट मिलता है जिसकी प्राइस आपको 20,200 रुपीज रखी गई है और जो हायर वेरियंट है उसमें आपको 8GB RAM 250 60V के स्टोरेज मिलती है उसकी प्राइस 22,440 रुपे रखी गई है चाइनिस मार्केट के हिसाब से तो देखते कि इंडिया में किस प्राइस के साथ लोच होता है और जो Redmi का Note 9 5G वाला वेरियंट है उसकी जो स्टार्टिं प्राइस आपको 14,580 रुपे है और इसमें आपको 60V RAM 120 8GB वाला वेस वेरियंट देखने के लिए मिलता है और जो सेकंड वेरियंट है उसमें आपको 8GB RAM 120 8GB के स्टोरेज मिलती है जिसकी प्राइस 16,830 रुपीज है और जो हायर वेरियंट है उसमें आपको 8GB RAM 250 6GB के स्टोरेज मिलती है जिसकी प्राइस आपको 19,000 के करीब देखने के लिए मिल जाती है तो जो प्राइस है वो काफी अच्छी रखेगी है Redmi के Note 9 5G वाले वेरियंट की और जो Redmi के Note 9 4G वाले वेरियंट है उसमें आपको 4 वेरियंट देखने के लिए मिल जाती है जो स्टार्टिंग वेरियंट की प्राइस आपको 11,000 पे मिलती है जिसमें आपको 4GB RAM 128,000 के स्टोरेज मिलती है जो 2nd variant है उसकी प्राइस बारा हजार थीन सो के करीब मिलती है जिसमें आपको 60 TV RAM 128,000 के स्टोरेज मिलती है 2nd variant की प्राइस आपको 14,000 के करीब मिलती है तो इस वाक्डि वेरियंट की प्राइस आप यहां पर सिक्रीन पर देख सकते हो आपको कुछ इस तरह की प्राइज मिलती है Redmi के Note 9 4G वाले वेरियंट की तो गैस रही बाद डेटेल स्पैसिकेशन की तो सबसे पहले हम बात के लिए Redmi के Note 9 Pro 5G वाले वेरियंट की तो इस स्मार्टफोन में आपको 6.67 इंची की एक Full HD Plus 5 डिस्पले मिलती है जिसमें आपको 5G का Inbuilt Sport देखने के लिए मिल जाएगा और इस स्मार्टफोन की जो स्पैसिकेशन है वा आपको तकरीवन सेम ही देखने के लिए मिलती है जैसे स्पैसिकेशन आपको Mi 10T Lite में देखने के लिए मिलती है तो guys डिजाइन वाइज और स्पैसिकेशन वाइज या जो स्मार्टफोन आपको सेम देखने के लिए मिलता है और इस स्पैसिकेशन में आपको 108 मेंगा पिक्सल का रियर कैमरा मिलता है जिसमें आपको Sampson का HM2 वाला सेंसर मिल जाता है 8 Megapixel का एक Ultra Budangle camera मिल जाता है 2 Megapixel का Depth and 2 Megapixel का Macro Sensor मिल जाता है Selfie के लिए इस smartphone में आपको 16 Megapixel का Selfie camera मिल जाता है और यह जो smartphone आपको 4820 mAh बैटरी के साथ आता है जिसमें आपको 33W की Fast Trudging का Sport मिल जाएगा तो कि इस specification बाइस ही है जो smartphone आपको काफी जादा promising लग रहा है तो देखते हैं कि इंडिया में यह किस प्राइस के साथ लूंच होता है और जो Redmi का Note 9 5G वाला variant है उसमें आपको 6.53 इंची के एक Full HD Plus Wide Display मिलती है और यहां पर भी आपको एक IPS LCD पैनल देखने के लिए मिल जाता है और इसमें आपको जो डिस्प्ले के refresh rate है वो 60Hz पर ही मिलती है आपको कोई भी high refresh rate देखने के लिए नहीं मिलते है और इसमें भी आपको side mounted fingerprint sensor मिल जाएगा और रही बाद इसके processor की तो इसमें आपको media tech का domestic 800U वाला processor मिल जाता है और इसमें आपको 5G का inbuilt sport देखने के लिए मिलेगा तो कैसे यह जो processor है वो काफी यदा powerful है और इंडिया में अगर यह smartphone launch होती है तो आपको दोने smartphone काफी यदा powerful देखने के लिए मिल जाएंगे और रही बाद इसके camera's के तो इसमें आपको 48MP का rear camera मिलेगा 8MP का ultra-able camera मिल जाएगा और 2MP का depth sensor मिल जाएगा और इस phone में आपको 13MP का selfie camera मिलेगा जिससे आप काफी अची selfies क्लिक कर सकते हो और यह जो smartphone अब वो 5000mAh बैटरी के साथ आएगा जिसमें आपको 22.5W की fast charging का sport मिल जाएगा तो एक्चल में आपको 18W की fast charging का sport ही मिलेगा बढ़ जो charger होगा वो 22.5W का आपको देखने के लिए मिल जाएगा तो इस रही बाद Redmi के Note 9 4G वाले variant की तो उस smartphone में आपको 6.52 इंचीज की एक Full HD प्लस वाई डिस्पले मिलेगी जहां पर आपको 60Hz पर डिस्पले के refresh rate मिलेंगे बढ़ जो display होगी वो एक IPS LCD पैनलन के साथ आएगी और इसमें आपको जो fingerprint sensor होगा वो भी power water में देखने के लिए मिल जाएगा जैसे बाग के दो devices में देखने के लिए मिला है पर इसमें आपको Snapdragon का 662 वाला processor मिल जाता है 6000 mAh बैटरी के साथ ये smartphone आता है पर इसमें आपको 18W की fast charging का sport मिल जाता है और रही बाद इसके camera की तो इसमें आपको 48MP का rear camera मिलता है 8MP का ultra-road angle camera मिल जाता है और 2MP का depth sensor मिल जाता है तो guys specification बाइस ये जो smartphone है वो काफी अच्छा है और India में ये जो smartphone है वो आपको definitely देखने के लिए मिलेगा बट इससे पहले आपको Poco का M3 देखने के लिए मिलेगा तो guys जो Poco का M3 और Redmi का Note 9 4G वाला variant है इन दोनों की जो specification है वो आपको पूरी की पूरी same देखने के लिए मिलती है तो guys देखते हैं कि ये जो series है वो इंडिया में किस नाम के साथ लौच होती है और बताया जा रहा है कि आपको ये जनवरी के मत में इंडिया में देखने के लिए मिल जाएंगी तो guys I hope कि आपको वीडियो पसंद आए ये इस वीडियो को लाइक कर दीजे शेयर कर दीजे और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजे और साथ एक बेल को दुआ दीजे ताकि आपने वले अपडेट को मिस्ट ना करें ठेंकिए